तुर्की क्या तुर्की के राज़पती, रेजिप, ताइप, अर्दुआन, हमास के तीन कमांडरों की मौत का बदला इसराइल से लेने जा रहे हैं। दावा किया जा रहा है कि तुर्की ने इसराइल से दो टूक कह दिया है कि वो फिलिस्तीनियों के नरसंगार का बदला हर हाल में लेगा। जरागाजा पट्टी का ये वीडियो देखिए। फिलिस्तीनियों के एक शिवर पर जबरदस एर श्ट्राइक इसराइली से इनाने की है। इस आठ सेकंड के वीडियो में साफ देखा जा सकता है कि कुछ लोग तंबु आले शिवर में अंदर की ओर जा रहे हैं। तब ही एक मिसाइल उनके उपर आकर गिरती है और मौके पर मौग पर मौजूद हमास के लड़ाके मारे जाते हैं। हम आपको एनिवेशन के जरीए पूरी खबर समझा देते हैं जो तुरकी हमास के कमांडरों के मारे जाने से नाराज है और इसराईल ने कैसे हमास के तीन कमांडरों को मार डाला है दावो के मताबिक जिस वक्त हमास के तीन कमांडर घाज़ापट्टी के अलमावासी शिवर में मौजूद थे ठीक उसी वक्त इसराइली सेना ने अलमावासी शिवर पर हमला कर दिया दावा किया गया है कि इसराइली हवाई हमले में हमास के तीन टॉप कमांडर मौके पर ही मारे गए जबकि 40 से ज्यादा लोग ऐसे भी मारे गए जो शिवर के असपास मौजूद थे इसराइली सेना का दावा है कि इस हमले में हमास का कमांड सेंटर भी तबा कर दिया गया है जहां से पूरे गाजा में हमलों को कंट्रोल किया जा रहा था अब आप हमास के उन तीन कमांडरों के नाम भी जान लीजिए जिनके मारे जाने से तुर्की बुरी तरहां से बदला लेने पर उतारू हो गया है इसराइली सेना के दावों के मताविक दक्षिनी घजा के रफा में हमास के तेलल सुल्तान बटालियन के कमांडर महमूद हमदान और उनके साथ ही मारे गये हैं पिछले 48 गंटे में इसराइली सेना के हमले में घजापटी में सरसफ से ज्यादा लोग मारे गये हैं जिन में लगबग एक दरजन के करीब हमास लडाके और उनके कमांडर मारे गये हैं सबसे ताजा हमले में इसराइल ने 27 फलिस्तिनियों को मार डाला है खान यूनुस की एक अमारत में 13 लोग मारे गए हैं इसराइली हमलों से सुरक्षित माने जाने वाले अलमवासी कैम्प में इसराइल सेना ने सबसे भी शणामले किये हैं दावा किया गया है कि इसराइली सेना के इस हमले में हमास की हवाई काई के प्रमुक समर इसमाईल गादर अबू दुक्का हमास के सैनने खूफिया मुख्याले के प्रमुक उसामत ताबिश और हमास के एक टॉप कमांडर एमान मबो को मार दिया गया है मिडिल इस्ट की मीडिया के मताबिक इसराइल ने अलमवासी में अमेरिका निर्मित एमके चौरासी बमों से हमला किया है 907 किलो के अमेरिकी एमके चौरासी बमों से ही हमास के तीन कमांडर मारे गए हैं इसराइल गजा की तरह ही अपने लड़ाकों इमान मिसाइल टैंक और बक्तर बंद वाहनों से पूरे वेस्ट बैंक में जबरदस्थ हमले कर रहा है इदर तुर्की शुरू से ही इसराइल को चितावनी दे रहा है कि वेस्ट बैंक को घजा बनाने की जरा भी भूल मत करना वन्ना तुर्की चुप नहीं बैठेगा कुछ रिपोर्ट्स में दावा किया गया है कि तुर्की के हजारों सेनिक, टैंक, तूप और लड़ा को इमान जंगी तैयारी करने लगे है अब ऐसे में सवाल उटता है कि क्या तुर्की सेनने तौर पर इतना ताकतवर है कि तुर्की के इस्तानबूल से इस्राइल की राजदानी तेलवीब पर हमला किया जा सके तुर्की के राजपती ने मिस्र के साथ मिलकर एक ऐसा बयान दिया है जिसने इस्राइल और अमेरिका के होश उडा दिये है तुर्की के साथा है मैं, शजखा लित्मिकाः अमेरिकानी जबके शुब लादिगी शब्गी शब्सक्राइब का धाए जब्सक्राइब का ये बयान काई माइनो में हारान कने वाला है अवी तक नेटो देश तुर्की को लगता था कि अमेरिका इसराइली हमलों को रोकने के लिए कुछ ना कुछ ज़रूर करेगा लेकिन अमेरिका ने उस वक्त अपना असली चहरा तुर्की को दिखा दिया जब अमेरिकी राजपती जो बाइडन ने दोटूक कह दिया वेस्ड बैंक पर इसराइली हमले में मारी गई तुर्की अमेरिकी महिला आईसे नूर, अग्जी ईगी की मौत महज एक इतफाक है वो गलती से हमले की जद में आ गए यानि अमेरिका और तुर्की की दोहरी नांगरिकता रखने वाली महिला एकजी ईगी की मौत पर राश्टपती बाइडन ने इसराइल को ही क्लीन चिट दे दी 6 सितंबर को मारी गई अमेरिकी तुरकी महीला आईसनूर एकजी ईगी कोच 6 सितंबर को उस वक्त इसराइली सेना ने सिर में गोली मार दी जिस वक्त वो फिलस्तीनियों के पक्ष में प्रोड़शन कर रही थी इसराइल के खुंखार हमलों पर अमेरिका के दोहरे माबडंड को देखकर ही तुरकी अब इसराइल के खुल कर जंग के मैदान में कूट पड़ा है कुछ रिपोर्ट्स में दावा किया गया है कि तुरकी के हजारों सैनिक, टैंक, तोप और लड़ा कोई मान जंगी तैयारी करने लगे हैं अब ऐसे में सवाल उटता है कि क्या तुरकी सेनने तोर पर इतना ताकतवर है कि तुरकी के स्तानबुल से इसराइल की राजधानी तलवीब पर हमला कर सकता है जानगारों के मताविक इसराइल के तलवीब से तुरकी के स्तानबुल की दूरी लगबग 1200 किलोमीटर है इतनी दूरी तक तुर्की आस्मान से इसराइल पर अपने घातक TV2 ड्रोन, फाइटर जेट और मिसाइलों से हमले कर सकता है। पहले आप ये जान लीजे कि तुर्की और इसराइल की सेन्ने ताकत में कौन बाजी मार रहा है। ग्लोबल फायर पावर 2023 की रिपोर्ट के मुताबिक 145 देशों की सेन्ने रैंकिंग की सूची में तुर्की ग्यारवे स्थान पर है। इसराइली सेना में टैंकों की संख्या 2200 है। इसराइली सेना में तुर्की की बायुसेना में एक भी फ्रिगेट नहीं है। वह इसराइल के पास 241,000 विमान, 32 हमला वर विमान है दो साल में खत्म होगा इसराइल, ट्रम्प की भविश्यवानी आपनों को देखकर साफ कहा जा सकता है कि इसराइल की तुलना में तुर्की सेनने लिहास से जरा भी कमजोर नहीं है इस वक्त तुर्की, मिसर, एरान, लिबनान और सीरिया जैसे देशों को एक जुट करने में लगा है उदर रूस के राज़पती, पुतिन और तुर्की के राज़पती, अर्दुआन, गाजा, लिबनान और सीरिया पर हो रहे इसराइली हमलों को लेकर कैई गुप्ट प्लान बना चुके है दावा तो यहां तक किया गया है कि नेटो के कैई देशों को पुतिन ने अपनी तरफ ला लिया है पुतिन के इस मिशन को पूरा करने में तुर्की का भी बड़ा हाथ माना जा रहा है नेटो देश होने के बावजूद तुर्की के संबंद रूस से जबरदस्त है यही वज़ा है कि तुर्की रूस के इशारे पर इसराइल को गंबीर चेतावनी देने लगा है एक तालिस हजार के करीब अब तक फिलिस्तीनी मारे जा चुके है आप इसी से अंदाजा लगा सकते हैं कि इस वक्त अमेरिका में राश्टपती चुनाओं में गाजा युद और पूरे मिडल इस्ट को लेकर पूर्व राश्टपती डॉनल्ड टरम्प और वर्तमान में अमेरिका की उपराश्टपती कमला हैरिस के बीच बेहन कर जुबानी चंग चल रही है टरम्प ने तो दो टूक कह दिया है कमला हैरिस इस्राइल से नफरत करती है और अगर कमला हैरिस राश्टपती का चुनाओ जीत गई तो दो साल में इस्राइल का वुजूद खत्म हो जाएगा पब्लिक डिबेट में टरम्प का ये हैरान करने वाला बयान इस्राइल के लिए गंभीर खत्री की घंटी है टरम्प के बयान से आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि इसराइल घजा यूद में बुरी तरह से फस गया है अब तो नेटो देश तुर्की भी इसराइल से दूदो हाथ करने को तयार है अब ऐसे हालात में भी इसराइली सेना घजा से लेकर वेज़ बैंक तक ताबर कोड हमले कर रही है इधर खबरें ये भी आ रही है कि नेतनियाहू ने अपने टॉप कमांडरो कुरूज साथ समझा दिया है कि अगर हम सीस्पायर करते हैं अज तो दुबारा जिन्दा और अपनी ताकत हासिल करने का मौप हमिल जाएगा